कारक्रम के अंत में अब हम निवेदन करते हैं परमपूज शंत श्री विकास सहब जी से कि आप अपने ज्ञान गंभीर विचारों से हम सबको लाभानुद करने की कृपा करें पूजनी संत समाज धरम प्रेमी बंधूँ श्रद्धा मूर्ती माताओं आज पूर्व वरस की भाति सत्संग है और ये आपसी भक्त मित्रों का की सभा है उन मित्रों में से देखो एक मित्र चले गए भक्त राजश्री सुभास जी बड़े प्यारे मित्र रहे सत्संगी उनको हम नमन करते हैं सद्गुर कवेर कहते हैं कि संसार गंदगी का पिटारा है ये संसार सकल है मैला राम गहेते सूचा कहाए कवेर राम नहीं छाड़ो गिरत परत चड़ उचा संसार गंदगी का पिटारा है यहां की गंदगी और कचड़ा में बदबू है लेकिन बदबू लगे तो खुसबू के लिए आदमी भागेगा अगर गंदगी लगे दुरगंधी आये तो सुगंधी की खोज अपने आप चालू होगी पिएकि दुरगंधी लगती नहीं है और उसी में आनंद मान लिया गया है तो खोज करे तो कैसे करे आदमी दुख लगे तो सुख की खोज आरंब हो एक बैक्ती अंधा होता है उसे हर समय एक एक पग पर आँख की खोज होती है कि आँख होती मेरे पास तो कितना अच्छा होता है प्रभू तुने मुझे आँख नहीं दिया अब वो दिल से मुक्से तो नहीं कहता बार बार कभी कभी कहता है लोगों से मिलता है तो लेकिन दिल से बार बार कहता है कि मैं अंधा क्यों हूँ मुझे आँख होती तो कितना अच्छा होता आँख होती मेरे पास तो कितना अच्छा होता इसी तरह है जिसे ये महसूस हो जाए कि वास्तों में मैं ये क्या कर रहा हूं कैसा जीवन जी रहा हूं ये गलत जीवन है दुखदाई जीवन है ये बंधन का जीवन है ऐसा जिस दिन लग जाएगा न तो वो भागेगा चारो तरफ जैसे म्रिगा ढूडता है उसे पता चला कि सुगंधी आ रही है कहां से आ रही है दोड़ा हाँ भ्रमित हो गया तेहां कई बार लोग दोड़ते भी हैं लेकिन उल्टी दिशा में चले जाते हैं म्रिगा की तरह सुख लगता है कि सुख मिले तो अच्छा रहे यह की दुख लगा लेकिन विप्रीद दिशा में लोग भागते चले जा रहे हैं अब उसी सुख की खोज में तो नाना प्रकार की पूजा पद्धती करम कांड धरम करम और तमाम चारो धाम और अनेक जागरण हो रहे हैं उसी सुख की खोज में कि सुख मिले दुख हमारा कटे तो क्या ये सही दिशा है विचार करने की जरूरत है विचार ना करने से पता ना लगाने से सही काम ना करने से आदमी का समय निकल जाता है कई बार ये होता है जो हम कर रहे हैं सही तो है न और इसी से तो प्रभु मिलेंगे हमारा दुख कटेगा मुक्ती मिलेगी सान्ती मिलेगी चारो धाम घूमाए बहुत संतुष्ठ हो इसी का गर्व है अब चारो धाम क्या घूमाए घमंड सीर पर बैट गया करके अब तो विश्वास ही हो गया कि अब बद्री नात हो आएं है क्या कहना अब पूछना जाचना है नहीं किसी से मान लिए कि यही सुगंधी है लेकिन यह सुगंधी नहीं है पूछना पड़ता है थोड़ा से तरक जरूरी है कुतरक नहीं तरक जरूरी है नहीं समय बीत जाएगा भाई इस अंसार बड़ा विक्राल है अनंत सास्त्रम बहुलास विद्या अलपस्चकालो बहुविगनताचा यतसार भूतम तदुपास नियम हंसो यथाचीर्मिया मुमध्याद बहुत सास्त्र हैं बहुत बिद्याएं हैं बहुत कलाएं हैं बहुत धरम करम की नियमा वलिया हैं समय थोड़ा है अनेक प्रकार की बाधाएं हैं उसी में इसी से छुट्टी नहीं मिलती है सत्संग का नाम लोग चलो सत्संग में बाधा खड़ी हो जाती है सामने तो कहीं सरीर में दर्द है तो कहीं बारिस हो गई है तो कहीं फोन आ गया है कहीं आफिस से फोन आ गया है कहीं कहीं से कुछ हो गया है बाधाय आ जाती है कहीं मन ही जवाब दे देता है मेरा तो मन नहीं लग रहा है अनेक बाधाये हैं समय थोड़ा है और इसी में हम उलजना आरंभ किये हैं आगे बढ़ ही नहीं रहें समय बीच जाता है बस एक दिन पस्ताते होए आदमी चल देता है जहां जो हैं सही चीज का निरड़े करके उस पर चलना आरंभ करें और फिर सरतुकवीर कहते हैं खोजी होए तुरत मिल जाएं एक पल की ही तलास में खोज चालू करें नहीं पूछेंगे संत गुर्जनों के पास नहीं जाएंगे सही ज्यान भक्ती करम नहीं होगा तो कोई योग बन नहीं पाएगा कैसे समय खराब हो जाता है अपने अपने मन की बात मन में रखने से एक परिवार में दोनों प्राणी रहते थे पती मोदे कहीं चले गए थे अपने कामधाम में घर में एक सज्जन आ गए उनका नाम था अंकल जान तो आए घर में प्रवेश किये घर की देवी निकली देखा ती अपरचीत आदमी है भहिया आप कहां से आए कौन है बोले देवी मैं अंकल जान हूँ निर्भायता से बताए तो उन्होंने सोचा मैं तो नहीं जानती हूँ लगता है मेरे पती के ये कोई अंकल है अंकल जान तो अब इनका तो संमान स्वागत होना ही चाहिए अच्छा ठीक अंकल जान है आईए बैठी स्वागत है तो चाय पानी और मिठाई ये सब करने लगे बैठ गए आराम से उनके लिए बढ़िया विस्तर लगा वोगा दिये थोड़ी देर में घंटाद घंटा बीता देवी ने कहा कि आपके लिए अंकल क्या बनाएं भोजन में क्या लेता उन्होंने कहा ठीक है ऐसे ऐसे बनाईए बढ़िया से खेर पूरी सबजी बनाईए और चटपटेदार सबजी कुछ बनाईए और मस्त सब लोग खाएंगे अच्छा अच्छा ठीक है इतने में घर के मालिक आ गए उन्होंने देखा कि एक पड़े होये हैं सज्जन तो घर में प्रवेश किये गए पत्नी के पास खेर अरे देखा नहीं अंकल जाना आए हैं अच्छा अंकल तो उनके मन में आया कि इतना तलींता से सेवा कर रही है विष्टर लगाई है स्वागत से और खीर पूरी सबजी बना रही इनका कोई अंकल इनके चाचा जी आए होंगे उन्होंने भी तर्क नहीं किया मन में मान लिया कि हमारे पत्नी के अंकल है अच्छा ठीक है आए बैठे कि हमें आरे पत्नी के अंकल है तो फिर क्या कहना आकर खुब बात चीत किये लंबी चोड़ी खुब बातें हुई आराम से घुल मिल करके रहना आरम हो गया रोज रोज बढ़िया स्वागत होने लगा अंकल जान तो बस बैठ गए फल थी मार करके और वहां से निकलने का नाम ही नहीं ले रहे थे सोचे अब हमारे पत्नी के अंकल जी हैं भाई अगर हम कुछ कहते हैं तो पत्नी नाराज हो जाएगी पत्नी के मन में हुआ कि हमारे पती देव के अंकल हैं अगर हम कुछ धिलाई करते हैं स्वागत में तो पती देवता नाराज हो जाएगे चलता रहा साथ आठ साल तक वो पहलवान वहां च्छांते घोटते रहे और एक दिन विमार पड़े और मर गए तो कफन दफन किये और आकर के बैठे घर में तो पती के मुख से निकला घर के मालिक से कि क्या बताओं देवी अगर तुहारे अंकल न होते ये तुम्मा इतना बरदास्त ना करता इस आदमी की इतने साल तक सेवा करनी पड़ी कहें अरे क्या बात कर रहे हैं मेरे अंकल मेरे अंकल अंकल नहीं है ये तुहारे अंकल है अगर तुहारे अंकल न होते न मैं उनको एक बार भूसी के रोटी बना के भगा देता उनकी भूसी निकाल देता मैं उनको हल्वा पूरी खिलाने वाली थी दोनों को पता चला कि न उनके अंकल न उनके अंकल वो तो अंकल जान है तो बहुत बिचारे पस्ताए कि ये बात अगर हम तब ही पूँछ लिये होते तो इतनी जंजट हम असात आठ साल क्यों साहते समय इतना बरबाद हुआ पस्ताए बहुत बिचारे ऐसे ही हमें पता ही नहीं है कुछ चीज़ का देवी देवता इस्वर परमातमा जिन देवी देवताओं को हम असिलियत में मान करके पूज रहे हैं जिन इस्वर परमात्माओं के पीछे मुक्ती की प्रतिक्षा कर रहे हैं, कि अब बस मुक्ती ही मुक्ती ले कर देंगे, उसमें सब बंधन ही बंधन बन जाते हैं, आसत्ती बन जाती है, अज्यान की पुष्टी होती है, अनेक विकार और दुर्गुण आ जाते हैं, कुछ छ मान करके ही तो सारे दुर्गुण मनुस्यों की जीवन में हैं गली गली पर तमाम मंदिर मस्जिद बने हुए हैं अगर इनमें कुछ लाब होता समाज को तो समाज का नव निर्माड हो जाता सबके मानसिकिस्ति में बदलाव आ जाता वही दुर्गुण दुराचार वही दोस वही कलाकल्पना वही लड़ाई जगड़े वही चोरी बदमासी वही छलकपड बेईमानी दगाबाजी कम होने का नाम ही नहीं ले रहे है वजन भक्ति तो हो रहे है कहा नहीं हो रही है इसलिए शंडेह की जरूरत है की नहीं आखिर इतना सब हो रहा है सदियों से भगवान की पूजा हो रही है मनुस्त को शंदेह नहीं होता है शंदे करने की जरूरत है तर करने की जरूरत है चारो तरब जो विशमताएं है तरक हमें आगी बढ़ाता है नए नए खोज करवाता है तो इसलिए आदमी चाहे जितना सुने अब पूजा पाठ करे जब तक उसको बद्बू नहीं लगेगी संसार की गंदगी से तब तक वो खुस्बू खोजेगा नहीं कितना भी सत्संग सुना डालो गीता भागवद वेद सास्त उपनिसत पुराण समय तो बढ़िया बातें लिखी हैं कल्यान की सामगरी है और इस संसार में सब दिखाई देता है एक सेक संत महात्मा पुराकाल से होए कहा कब नहीं होए एक सेक चोड़दार जोरदार बातें बताई गई लेकिन सदा से संसार ऐसे उल्जा हुआ रहा तो इसी में से कोई भाग गसाली और पुन्यात्मा जनम जनम का संसकारी को वो दुरगंधी समझ में आती है और आत्म ज्यान की सुगंधी के लिए वो सब छोड़ करके निकल पड़ता है त्यागता है इसलिए सद्गुरु सिरिपूरण साहिब ने कहा कि दोस द्रिष्टी जबही भई तब उपजो बैराग द्रण निर्वेद जाको भईो सोई मुक्ष बड़भाग दोस द्रिष्टी होना जरूरी है हमें तो सुख द्रिष्टी मालूम हो रही है सुख द्रिष्टी में कभी भी दुख मिटने वाला नहीं है जहां जहां यह मन आ सकत है तो हर जगा दोस ही दोस है उसमें इस सरीर में दोस है इस सरीर में आ सकती कितनी है मेरा सरीर है और इसी में हम मान लिये हैं इसी में अनिक प्रकार की विकार पैदा हैं इसी को मैं मान लिया हूँ मैं बिल्कुल अलग हूँ ये सरीर मैं नहीं हूँ मैं और मेरा कभी एक नहीं होता और मेरा कभी मैं नहीं होता मैं कभी मेरा नहीं होता ये बिल्कुल साफ साफ बात है हमारे संद समझाते हैं सरल उधान देकर के मोटर और ड्राइवर घर और घर का मालिक table lamp है और ये मानुए एक lamp है focus और जिंदगी किताब को पढ़ने के लिए दुनिया की किताब को पढ़ने के लिए lamp है ये सरीर जल रहा है और सवभाग समझो कि ये सरीर रूपी lamp जल रहा है बुझा तो नहीं है और खुसिया ही खुसिया इससे प्राप्त करो, लेकिन नहीं, आदमी उदास है, निरास है, कभी भी जीवन में समय स्याएं, उदासी, चिंता, फिक जब आती है, तो उससे आदमी को खोज करना चाहिए, और सदुपियोग भी करना चाहिए, किसी ने कहा कि सर्प को सीड़ी बना करके हम आगे बढ़ सकते हैं, खुशियों को हासिल कर सकते हैं, छट पर पहुँच सकते हैं, सर्प की सीड़ी का मतलब, अरे ये चिंता, फिक्र, उदासींता और विकलता, ये सब सर्प ही है, जिन्होंने अनप्रत्कूलताओं को दुख म पाना, आविपत्तियों से हारा, भागा, वो कुछ नहीं कर पाया, उसका सुद्पियोग करके तुरंत उसको अपनी सीड़ी बना लिया चढ़ने के लिए, सुक तक पहुँचने के लिए, अपनी उन्नती तक पहुँचने के लिए, तो मतलब प्रतिकूल परिस्ति हमको कु सद्गुर कहते हैं कि जीव के बंधनों को छुडाने वाले संत गुर्जन हैं, और ये आपके सगे हैं, इस सहायक हैं, उद्धार करता हैं, इस संसार सागर में एक संत गुरु ही दिखाई पड़ रहे हैं, जीव की सहायक, और कोई दिखाई नहीं दे रहा है, सद्गुर कवीर का बचन भी है, कि संत सगा और गुर सगा, और सगा है राम, कहें कवीर ये जीव का तीन ठवर विस्तराम, तो तीन ही जगहें हैं कि वो जा करके अपना विस्त्राम अस्थल को पा सकता है सान्ति को पा सकता है संत अपने सगे हैं और यह असली सगे हैं कि जो हमारी वस्तकु तक पहुँचा सकते हैं दिला सकते हैं बता सकते हैं और गुरू सगे हैं तो इन सगों के पास इन अपनों के पास इन गुर्जनों संतों महानपुर्सों के पास जा करके हमें अपने आपकी खोज करना चाहिए अपने आपका पता लगाना चाहिए तो बस यही उनसे मिलना है कई बार होता है भावगता में संत गुरू से लोग आसिरवाद ले करके सब दुख मिटा लेना चाहते हैं आसिरवाद कोई ऐसी चीज नहीं है उनका ग्यान उनकी सलाह उनका मनोबल, आत्मबल, साहस उनका जो ग्यान वैराग का बल हमें मिल रहा है प्रेड़ा मिल रही है, आदर्स मिल रहा है वही किरपा है उस से हम उसको ले करके हम दुखों से लड़ने का बल प्राप्त करते हैं दुखों से बचने की ताकत प्राप्त करते हैं संत गुर्जनों की यही किरपा है कि हमको उनसे बहुत बड़ा बल मिला तरीका मिला, युक्ति मिली अयुक्ति से मुक्ति मिल गई बाकी इस गुरु और संत और साध्य के नाम पर जो लोग खिलवाल करते हैं अब भावक लोग जो लोभी बन करके अपनी मुर्खता करते हैं वो जिंदगी में कुछ नहीं प्राप्त कर पाते तो सद्गुरु कहते हैं यहां कि ऐसे लोग धूर्त लोग ठकते हैं, मुर्ख लोग ठका लेते हैं अपने को तो धूर्तों मुर्खों की बजार यह लगी रहती है इसी में से कुछ जागरित पुरुस होते हैं भाग शाली पुन्यात्मा जनम जनम का कहो कि विवेकी बन करके, विचार और विवेक को धारण करके सच्चे कुर्जनों की खोश करते हैं और जीवन के सत्य सचाई में रह करके और मुक्ती शान्ती तक पहुँच पाते हैं नहीं तो भाई समय बड़ा नोखा है संसार बहुत जंगल है इसी में लोग उलश जाते हैं कितने लोग उलशते हैं कि ऐसे लोगों को क्या बताओ सब जग अंधा मैं कही समझाओं एक दूई होए उन्हें समझाओं सबे भुलाने पेट के धन्दा और अंधों की रक्षा के लिए अंधे लोग इतना रच्छक बन जाते हैं कि उनके बीच में बोलो तो बड़ी समय से खड़ी हो जाती है हर समय इसका बोल वाला रहा है और रहेगा आगे भी क्योंकि आखे जब नहीं होती है तो कहते हैं यहीं सही है वो कहाने की हाथी का सवदा अगर आया हाथी बेचने के लिए तो चार छे अंधे पहुँचे गाउं के अनाडी लोग थे और नया गाउं था हाथी देखे नहीं थे तो चार छे लोग आ गए गए चलो हाथी देखने सवदागर आया है हाथी लेकर के बेचने वाला गए एक जाकर पयर पकड़ा तो कहता हाँ हाँ हाथी तो खंभा जैसे होता है एक उसका पेट छू लिया हाँ हाथी तो दिवार जैसे होता है एक ने कान छू लिया हाथी तो सूप जैसे होता है एक ने पूछ छुआ तो हाथी ज़ाडू जैसा होता है एक सून छू लिया तो हाथी सोटा जैसे होता है सहाब अपनी अपनी बातें करने लगे क्या हाथी सोटा जैसे होता है सब मान लिये अपनी अपनी बात उसी में जहगडा कर रहे है हाथी जैसा है तो ऐसा है हाथी न जाडू की तरह है न सोटा की तरह है न खंबे की तरह है न दिवार की तरह हाथी हाथी जैसे है कौन जानेगा आँख वाला जानेगा देखने वाला जानेगा वो अंधे लोग नहीं समझ पाएंगे ऐसे ही संसार के लोग है मुक्ति गती सांती परमात्मा भगवान क्या होता है जिसके अंदर वो दिमाग नहीं है वो आत्म सक्ती नहीं है वो त्याग नहीं है वो बैराग नहीं है वो जागरती नहीं है वो लोग कैसे उसको जान पाएंगे वे ताकत नहीं है वैसा है पासे भासे नहीं नालत ऐसे जिंद तुलसी ऐसे नलिन को भयो मोतिया बिंद पास में है लेकिन भासमान नहीं हो रहा दिखाई नहीं दे रहा जो तिल माही तेल है जो चकमक में आग तेरा साई तूझ में जाग सके तो जाग सद्गुर्ण कवीर की तो एक एक बाते हैं और बिलकुन खुली हुई पुस्तक है बेदसास्त रहे लेकिन ये दुनिया है इसमें कहने सुनने वाले सदा से रहे लेकिन वही बात है कि जिनको इस कचड़े में रहने की आदत पड़ गई है उसी अंदविश्वास पाखन में जूझने की आदत पड़ गई है आखें खोल ही नहीं रहे है कोई आते हैं महराज कौन नाम बड़ा होता है नाम बहुत होते हैं नाम की कौन सा नाम की पूजा पाट करें उनको क्या बताओगे कितना नाम है यहां तो लाखों करोणों नाम है और नाम सब जूटे है किस नाम की पूजा करेंगे जो नाम सही भी लगता है वो बहुत विचार करने पर वो भी जूटा हो जाता है देखो मैं हूं मैं हूं सब लोग कहते हैं मेरा है तो छोड़ कर लोग चल ही देते हैं अब मैं को कैसे छोड़ पाओगे हां कभी-कभी अपने सरीर में से जोड़ लेते हैं मैं को सद्धग्रु विलाज साहिव ने बताया है कि एक माईक होता है वेवहार चलाने के लिए एक तत्थ होता है मैं पन तो वेवहार चलाने के लिए भी संसार में मैं का उप्योग करना पड़ेगा नहीं तो मैं तो अजर अमर अविनासी चेतनात्मा हूँ लेकिन मैं भी पर्याप्त नहीं है मैं तक पहुचने के लिए उसके लिए अंतता तो महोन होना पड़ता है महसूस करना पड़ता है अनभाव करना पड़ता है माई को उलड़ दिया जाय तो ओम बन जाता है अब ओम वाले कहते हैं यही बहुत बड़ा एटमबम है अब ओम से बड़ा कुछ होता ही नहीं माई को उलड़ दिया जाता है जब माई में दो अक्षर हैं मा और आ तो उसको उलड़ दिया जाया तो ओम बन जाता है आप इसी को और कुछ बना दी तो नए नए सब्दों को लोग महा तो देते हैं कोई इसी में नए सब्दों दे देता है तो और रूड बना देता है कि यही सबसे बड़ा है कोई सचिदानंद का नाम ले ले कोई ओम का नाम ले ले कोई और भी नाम ले ले बहुत सारे पंथ मत मजहब हैं कि अवल सब्दों की छाया में लोग बहर हैं तत्त खोजना चाहिए इस्वर प्रमात्मा भगवान खुदा गाट राम रहीम कुछ भी कहो असिलियत तक हमें पहुँच जाना चाहिए विचार विवेक के माद्यम से और वही ठहर जाना चाहिए यह सब नाम हैं यह सब सब्द हैं शब्दों के उपर साहब कहते हैं जो सब्द विवेकी होए जो सब्दों का विवेकी होगा वही सच्चाई तक पहुँचेगा इसलिए हर सब्द में हम विवेक करें और तत्थ तक पहुँचें जो भीतर आत्मा वैठा हुआ है जो जीव कहते हैं जो परमात्मा है सभी परमात्माओं का परमात्मा है सारे जितने नाम है नाम धराने वाला तो उसका सबका नाम करने वाला जन्मदाता यह आत्मा ही है अब वो नाना है सबके अंदर है इसके लिए हम मजबूती से इसका बोध प्राप्त करें इसका रहस्य जाने और वो ध्यान साधना से होगा अध्यन से होगा गुरुशंतों की संगत से होगा ऐसा करके हम इस अपनी बात को यह विराम देता हूं आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद बोलिए सद्गुरु देवा की जै